नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे एंड मैं हूं आपका दोस्त shivansh bhasin. So thank you so much guys, आप लोगों ने कल की वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दिया एंड वो वाली वीडियो पे मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे कमेंट्स आए हैं। Thank you so much. And जिस तरीके से मैंने बहुत देखा कि लोगों ने अपने फॉर्म को फिल करा एंड रिसर्च रिपोर्ट पाने के लिए वो लोग रेडी हैं। सो आप लोगों को नेक्स्ट वीक संडे से आप लोगों को रिसर्च रिपोर्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगी ऑन योर मेल एंड वहाँ पर आप लोग डेफिनेटली कुछ फ़ायदा उठा सकते हैं। सो बात करते हैं आज की मार्केट पे हुआ क्या। आज की मार्केट पे मैंने खुद पर्सनली एक ऑप्शन का ट्रेड लिया था, तो वहाँ पर मुझे लॉस बुक करने को मिला। मैं उसका रीज़न बताऊंगा कि क्या हुआ एंड मार्केट जिस तरीके से एक्ट कर रही है उसके बारे में बताऊंगा। ये निफ्टी और बैंक निफ्टी का देखना इंपॉर्टेंट है बिकॉज मैं आज कोरिलेशन करूंगा इंडिया विक्स वर्सेस इंडेक्स का। सो ये चीज़ आप लोगों को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट पे जब मैं आप लोगों को निफ्टी बैंक निफ्टी की एक्सप्लेनेशन करूंगा तो उसको ज़रूर देखिएगा क्योंकि वहाँ से हमारी मार्केट की डिपेंडेंसी है। ठीक है, अब बात करते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को कल के ट्रेडिंग सेशन पे एक पराग मिल्क दिया था एंड वो ऑलरेडी गैप डाउन ओपन हुआ, तो वहाँ पर किसी ने बाय नहीं कर पाए होंगे क्योंकि लेवल्स हमारे ऊपर थे, हमें एक रुपये ऊपर बाय करना था तो हम लोग बाय नहीं कर पाए बिकॉज वो गैप डाउन ओपन हुआ। उसका रीज़न ये था कि उस पर एक रिजल्ट आया था कंपनी का और वो कंपनी का रिजल्ट बहुत बुरा आया था, उसकी वजह से उस कंपनी में हम लोगों ने गैप डाउन देखा था। कोई बात नहीं, न्यूज़ कभी कभार इफेक्ट कर जाती है टेक्निकल एनालिसिस को, बट आगे अगर इस पर दोबारा रिकवरी आती है तो हम लोग इसके बारे में बाय करने के बारे में सोचेंगे। ठीक है, तो ये सारी बातें करते हैं। आज देखते हैं कौन से स्टॉक्स बेटर लग सकते हैं यहाँ पर। अब इस टाइम पे मैं आप लोगों को सलाह देने वाला हूं कि कोई भी स्टॉक पे एंट्री लेवल में दूंगा आपसे आप लोगों को, और एंट्री लेवल पे एक चीज़ बोलूंगा, कैंडल क्लोज। अगर कैंडल क्लोज पे आप लोगों ने बाय नहीं करा तो वहां पर आप लोगों के लिए रिस्क और बढ़ जाएगा। और मैं अभी कहूंगा कि थोड़े टाइम के लिए क्वांटिटीज़ को बहुत कम रखिए, अभी क्वांटिटीज़ को बढ़ाइए मत, क्योंकि मार्केट पे एक ऐसा फेज आ रहा है जहां से हम लोगों को लगता है कि मार्केट शायद नीचे आ सकती है, बट ऐसे नीचे नहीं आएगी कि एक फॉल आया तो फॉल कंटिन्यूस रहेगा। यहाँ पर आप लोगों को एक बार ऊपर नए हाइज बनते हुए दिखेंगे, फिर एक बार नीचे आएगा एंड अगेन एक नया हाई बनते हुए दिखेगा, जो पास्ट में दो बार हो चुका है। तो 2018 में हुआ था एंड 2020 फेब में हुआ था जब कोरोना वायरस स्टार्ट हुआ था। तो ये सारी चीज़ें हुई थी, अभी मैं आप लोगों को बता दूंगा। बट स्टॉक्स मैं आज जो सजेस्ट करने वाला हूँ, प्लीज़ क्वांटिटी कम रखिएगा, एंट्री प्राइस ध्यान से समझिएगा कि मैं लेवल क्या बोल रहा हूँ, उसे कॉपी पेन में नोट करेगा और तब ट्रेड करिएगा। ठीक है, सो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कौन से स्टॉक्स बेटर हैं। मैं जल्दी से कवर करवाने की कोशिश करूंगा, मेरे पास आ रहे थे कि वीडियोस थोड़ी लंबी हो रही है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सॉरी गाइस, ये वीडियो थोड़ी सी डिले हो गई है, थोड़ी 12 बजे 12:30 बजे तक ये आप लोगों को मिल रही होगी अभी। बट इसके पीछे का एक सिंपल सा रीज़न था कि मैंने वीडियो पहले से ही बनाना स्टार्ट कर दिया था, बट मैं रिकॉर्डिंग का बटन ऑन करना भूल गया था एंड वो मैंने आप लोगों को 9 बजे बता दिया था अपने यूट्यूब पे, तो वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। एक मिनट मुझे मैंने आपको बताया था, बट मैं दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोगों के सामने अभी 11 बजे बैठ के, और यहाँ पर मैं आप लोगों को दोबारा बता देता हूँ कि कल कौन से स्टॉक्स पे आप लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो जो लोग ये वीडियो देख सकते हैं इट्स वेरी गुड, अगर कोई नहीं देख पा रहे होंगे तो मैं Telegram पे भी आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, सो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टॉक है बीबीटीसी। बीबीटीसी यानी कि बॉम्बे बुरमा। बॉम्बे बुरमा आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। अब आपके कहने पे आप लोगों ने बोला था sir target and stop loss आप बता रहे हो, इट्स वेरी गुड, आप एंट्री लेवल भी बताइए, उससे हम लोगों को और ज़्यादा आसानी होगी। तो यहाँ पर आप लोगों के सामने एंट्री लेवल भी है, तो आप लोग जो चेंजेस बोलेंगे वो चेंजेस आप लोगों के हम सामने लेकर आ रहे हैं। So please like this video. कल जितना प्यार मिला है उतना प्यार आज की वीडियो में भी दीजिएगा। और लेट्स एम, आप लोगों ने कल 2000 लाइक्स करें तो उतने लाइक्स तो इस पर भी बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बना क्या है एक्चुअल में, तो बीबीटीसी पे अगर आप लोग देखेंगे स्टॉक ऑलरेडी बुलिश जोन में है, ऑलरेडी अपने लोअर लेवल से डबल हो चुका है, ठीक है, ऑलमोस्ट 800 से 1600 रुपए तक जा चुका है स्टॉक। अब यहाँ पर क्या कर रहा है ये ऑलमोस्ट, अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो एक साल से, मतलब 9 से 10 महीने से कंसोलिडेट कर रहा है और एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। रेंज के अंदर ट्रेड करने के बाद हम लोगों ने देखा था लास्ट टू लास्ट वीक इसने एक ब्रेकआउट दिया था इस रेंज का। जब ब्रेकआउट दिया इस रेंज का तो उसके बाद हम लोगों ने हायर साइड पे एक ग्रीन कलर का जोन बनाया है जो कि एक रेजिस्टेंस का जोन है, जहां पर सप्लाई आती है। कभी भी स्टॉक उस लेवल को टेस्ट करता है तो एक सेलिंग आ जाती है। तो यहां पर हम लोगों ने क्या देखा, कम से कम 2 वीक्स तक ये कंसोलिडेट करते रहा, उसके ऊपर नहीं जा पाया। बट अब यहां पर एक हाई प्रोबेबिलिटी देखने को मिल रही है कि ये स्टॉक इसका ब्रेकआउट दे सकता है। So what you have to do, entry आप लोगों के सामने विजिबल है 1360 के ऊपर अगर 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, you can go for a buy with the target of 1450, 1540 and आपका स्टॉप लॉस होगा 1310 रुपीस का, ठीक है। सो क्वांटिटीज आप लोगों को सारे स्टॉक्स पे कम बाय करनी है, कहीं पर भी आप लोगों को ज़्यादा क्वांटिटीज बाय नहीं करनी है, बिकॉज अभी मैं वीडियो में बताने वाला हूं कि किस रीजन से मेरे स्टॉप लॉसेस हिट हुए थे आज के trading सेशन पे, निफ्टी बैंक निफ्टी पे, और क्या चेंजेस आ रहे हैं जिसकी वजह से हम लोगों को थोड़ा सा डरना चाहिए। सो वहां पर ध्यान से समझेगा, हर जगह क्वांटिटीज लो ही बाय करनी है। सो बात करते हैं अपने दूसरे स्टॉक की। दूसरा स्टॉक है हमारा रिलायंस इंडस्ट्रीज। रिलायंस इंडस्ट्रीज तो मैंने आप लोगों को कल के लिए भी बताया था कि आप लोग आज बाय कर सकते हैं। आज ये परफॉर्म करा, मैंने खुद पर्सनली कोई भी स्टॉक्स पे आज ट्रेड नहीं करा क्योंकि मुझे पता था कि मार्केट अभी थोड़ा सा सही काम नहीं कर रही है। बट यहाँ पर इसने ऑलरेडी एक ब्रेकआउट दे दिया तो आई थिंक यहाँ पर एक बेट लेकर चल सकते हैं, ठीक है। सो रिलायंस पे आप लोगों को मैंने कल ही बता दी थी एंट्री पॉइंट, और करंट लेवल्स पे भी करना चाहो तो भी आप कर सकते हो, करंट लेवल्स पे भी रिलायंस पे एंट्री। टारगेट आप लोगों को पता है ऑलरेडी 2290 से लेके 2335 तक के टारगेट्स हैं। स्टॉप लॉस आपको 2170 का मेंटेन करना है। आप देख सकते हैं एक सिंपल एक चैनल का ब्रेकआउट दिया, चैनल का ब्रेकआउट देने के बाद अगर आप देखेंगे एक पर्पल कलर की लाइन आपको शो कर रही है। पर्पल कलर की लाइन क्या है, जब ये इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट पे हमें बाय नहीं करना था, हमें देखना था इसका जो प्रीवियस वाला रेजिस्टेंस है उसको जब ब्रेक करेगा तब हम बाय करेंगे। सो इसका प्रीवियस वाला रेजिस्टेंस था ये लेवल, इसका ब्रेकआउट दिया, हम लोगों ने बाय अप कर सकते हैं और हमारे टारगेट्स ये और ये दो होंगे। स्टॉप लॉस हम लोगों ने ये मेंटेन कर रखा है, ठीक है। सो अब बात करते हैं अपने थर्ड स्टॉक की तरफ।
हमारा थर्ड स्टॉक है इप्का लैब। इप्का लैब भी आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। आप लोगों को पता है कि फार्मा सेक्टर के अंदर एक क्लियर ब्रेकआउट है। इस पर्टिकुलर फार्मा सेक्टर पर हम लोग देखें तो सारे सेक्टर, इस सेक्टर के सारे स्टॉक्स बेटर परफॉर्म कर रहे हैं। और अगर हम लोग इप्का लैब की बात करें तो ये कंपनी बहुत अच्छी है, बट ये स्टॉक परफॉर्म नहीं कर रहा। सो अब यहाँ पर एक छोटा सा चांस हमें देखने को मिल रहा है कि ये स्टॉक कुछ अच्छा कर सकता है। सो यहाँ पर हम लोग एक डेफिनेटली बाइंग करके चल सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिर्फ एक ही जोन क्रिएट करा हुआ है, अगर आप देखेंगे एक मैंने सिर्फ एक जोन क्रिएट करा हुआ है। ये इसी के इंडिकेशन से हमें पूरी एनालिसिस इस स्टॉक की समझ में आ जाएगी। आपको यहां से स्टार्ट करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर first second third time support लिया, मल्टीपल सपोर्ट्स लिए। जब सपोर्ट का इसने ट्वेंटी फर्स्ट जैन 2021 को ब्रेकडाउन करा, सो वही सपोर्ट इसके लिए रेजिस्टेंस बना, फिर उसके नीचे कंसोलिडेट करा, फिर रेजिस्टेंस का जब ब्रेकआउट दिया that become support as well. अब यहां पर आप देख सकते हैं इसने एक double bottom type of scenario को क्रिएट करा और यहां से ऊपर जा रहा है। आज जो ओपन प्राइस था इप्का लैब का और जो लो था इप्का लैब का वो दोनों सेम था। मार्केट लगातार नीचे गिर रही थी बट इप्का लैब लगातार ऊपर बढ़ रहा था। तो I think यहाँ पर बाइंग प्रेशर है, लोग बाइंग करने के बारे में स्टॉक पे सोच रहे हैं। सो डेफिनेटली यहाँ पर एक बाइंग कर सकते हैं। लेवल अभी इसका स्टॉक का करंट प्राइस है 2095 का, आप लोग 2105 के ऊपर बाय कर सकते हैं। 15 मिनट की कैंडल अगर क्लोज होती है 2140 से लेके 2190 के मिनिमम टारगेट्स हैं जो मुझे लगता है दिखा सकता है। स्टॉप लॉस आपको 2060 का मेंटेन करके रखना है। सो अगर ये स्टॉक 50 रुपए ऊपर जाता है तो अपने स्टॉप लॉस को 25 रुपए ऊपर ट्रेल कर सकते हो, उसकी वजह से जो आपका रिस्क है वो कम हो जाएगा और क्वांटिटीज इस पे भी कम होनी चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। हमारा नेक्स्ट स्टॉक है ग्रीव्स कॉटन। ग्रीव्स कॉटन आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। आप लोग यहाँ पर पहली बात तो क्लियरली देख पा रहे हैं एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना है। एक clear head and shoulder pattern का हम लोग एक ब्रेकआउट एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो मुझे लगता है बहुत ईजिली आ सकता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर देखिएगा, स्टॉक इसने रैली करना स्टार्ट करा था इलेवन फेब से एट्टी रुपीज के लेवल से और इसका जो टॉप था वो 160 का था, ऑलमोस्ट डबल हो गया था within ten days. Within ten days ये स्टॉक डबल हो गया था, 80 टू 160 की रैली कर दी थी इस पर्टिकुलर स्टॉक ने। ठीक है, उसके बाद क्या कर रहा है, ये तीन महीने से कंसोलिडेट कर रहा है, दो से तीन महीना ये कंसोलिडेट कर रहा है, एक रेंज के अंदर बना रहा। अब आप एक चीज देखिएगा, अगर मैं इस हेड एंड शोल्डर को भी अभी के लिए भूल जाता हूँ, सो आप देखिएगा एक शार्प अप मूव यहाँ कंसोलिडेट करो और इसका ब्रेकआउट आ रहा है। सो एक क्लियर फ्लैग एंड पोल का भी ब्रेकआउट हम लोग देखने को मिल रहा है, एक bullish head and shoulder pattern, एक बुलिश फ्लैग पैटर्न। सो दो पैटर्न्स का एक क्लियर ब्रेकआउट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आई थिंक ये स्टॉक बेटर परफॉर्म कर सकता है अगर इसका ब्रेकआउट आता है। सो ब्रेकआउट है 152.5 का, 15 मिनट की कैंडल क्लोज होनी चाहिए, 170 से 180 तक के टारगेट्स हैं। स्टॉप लॉस आपको 138 रुपीज का मेंटेन करके रखना है। अब 138 रुपीज का स्टॉप लॉस कैसे आया ये भी जान लीजिए, क्योंकि हर चीज जानना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होना चाहिए। ठीक है, ये देख सकते हैं पूरी रैली, इस पूरी रैली का जो मिड है उस मिड के नीचे थोड़ा मैंने अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करा हुआ है, क्योंकि अगर मैं पूरा नीचे करूंगा तो स्टॉप लॉस का परसेंटेज वाइज बहुत ज्यादा हो जाएगा।
दूसरी चीज, टारगेट्स कैसे फाइंड करे गए हैं, ये पूरा रेंज देख रहे हैं, रेंज का बॉटम है 120, रेंज का टॉप है 150, सो ऑलमोस्ट 30 पॉइंट्स का डिफरेंस है। सो मुझे लगता है अगर ब्रेकआउट आता है तो 30 पॉइंट्स की रैली तो बहुत ईजिली कर सकता है, तो इसीलिए 180 तक के टारगेट्स आप लोगों को बताए गए हैं, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अपनी एनालिसिस खुद करिए, समझिए और ट्रेड लीजिए। सो अब बात करते हैं अपने लास्ट स्टॉक की तरफ। हमारा लास्ट स्टॉक है हिंडाल्को। हिंडाल्को आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। क्लियरली देखिए, ये एक इंट्राडे ट्रेड होगा या एक से दो दिन होल्ड करना है, ये कोई स्विंग ट्रेड नहीं है। जो पुराने अभी मैंने आप लोगों को चार ट्रेड्स दिए हैं वो स्विंग trading है, बट ये नहीं हो सकता, ठीक है। स्टॉक अच्छा है, कम आप लोगों को पता है स्टील और मेटल सेक्टर कितने बढ़िया से परफॉर्म कर रहे हैं, ये कंपनी भी बेटर परफॉर्म कर रही है, अपने लोअर लेवल से अच्छे से रिकवर भी कर रही है। यहाँ पर एक ट्रायंगल पैटर्न का एक क्लियर ब्रेकआउट भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं और मुझे लगता है कल के trading सेशन के अंदर आ सकता है। सो यहाँ पर हम लोग एक बाइंग बना सकते हैं, छोटा सा ही टारगेट है। सो 395.5 के ऊपर आपको 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है, you can go for a buy. 404 से 413 तक के टारगेट्स हैं और 389 का स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना है। ये एक इंट्राडे ट्रेड है, मुझे लगता है कल के trading सेशन के अंदर आ सकता है। अगर नहीं आता, कुछ भी प्रॉफिट दिख रहा हो ना, अगर चार सौ रुपये, चार सौ चार भी आ रहा हो तो भी निकल जाइएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग जितनी जल्दी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे स्टॉक्स के अंदर, उतनी जल्दी आप लोग नए स्टॉक्स के अंदर री एंटर कर पाएंगे। और ये होल्ड करते हुए अगर मार्केट फॉल करती है और ये नीचे आते हैं तो वहां पर आपका रिस्क भी सेफ रहेगा, ठीक है। सो आपको डिसाइड करना है, अगर मैं कोई स्टॉक आपको 10% ऊपर का टारगेट दे रहा हूं, आपको डिसाइड करना है कि आपको कितना परसेंट चाहिए। अगर आपको लगता है मुझे एक स्टॉक के अंदर 3% ही मेरे लिए काफ़ी है, तो एक स्टॉक अगर आपको 3% दे, वहां से एग्जिट करो। मैं आपको डेली बेसिस पे स्विंग ट्रेड्स प्रोवाइड करवाता हूं, सो वहां पर आप लोग कोई और स्टॉक पे री एंटर कर सकते हो, ठीक है। कभी भी पूरे पूरे टारगेट्स के लिए होल्ड मत करो कोई भी स्टॉक को। बाय चांस मार्केट जिस तरीके से आज गिरी है तो वहां पर अगर कुछ ऐसा ना हो कि ऐसे दोबारा गिर जाए और हमारे स्टॉक स्टॉप लॉस की तरफ चले जाए, ठीक है। सो जो भी आपको परसेंटेज सूट करता है वहां तक होल्ड करो एंड एग्जिट करो। सो गाइज, अगर आपको हमारी थ्योरी पसंद आई है, हमारे स्टॉक्स पसंद आए तो लाइक करिए इस वीडियो को, अभी वीडियो को पॉज करके, एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। 80,000 होने वाले हैं, let's aim for 1 lakh subscribers, उसके बाद एक पार्टी करेंगे मिलजुल के, ठीक है। बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की। यहाँ पर मैं बताऊंगा मैंने कहाँ पर लॉसेस बुक करे, क्या रीजन था, और एक इंपॉर्टेंट चीज़, ये वाली इंपॉर्टेंट चीज़ देखना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होने वाला है, बिकॉज यहाँ पर मैं कुछ ऐसे कंसेप्ट बताने वाला हूँ according in accordance with India VIX. So India VIX के साथ मैं आप लोगों को निफ्टी के एनालिसिस बताने वाला हूँ, कंपैरिजन करने वाला हूँ। सो ज़रूर देखना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को मार्केट का सेंटिमेंट्स और वॉलेटिलिटी पता चलेगा। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने निफ्टी का चार्ट आप लोगों के लिए ओपन कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक राइजिंग वेज वाली ट्रेंड लाइन ऑलरेडी आप लोगों के लिए पास्ट 3 वीडियो से ड्रॉ करी हुई है। इसके अलावा हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पर क्या हुआ था, एक ब्रेकडाउन दिया था। ब्रेकडाउन देने के बाद एग्जैक्ट इस लेवल से एक बाइंग आई थी। इसके पीछे का लॉजिक क्या था कि ये एक छोटा सा गैप था, इस गैप को इसने फिल करा था। हम लोगों ने कोई बात नहीं मान लिया, उसके बाद दोबारा रेंज के अंदर ये ट्रेड करना स्टार्ट कर गया था। It's okay.
यहाँ पर अब जब ये रेंज के अंदर ट्रेड करना स्टार्ट हुआ, आज के trading सेशन के अंदर एक ह्यूज गैप डाउन दिखा, मतलब गैप डाउन नहीं, पूरा एक शार्प फॉल आई इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर और इसने दोबारा इस रेंज को ब्रेक डाउन करा। अब एक बार करा तो हम लोग समझ सकते थे कि यार इसने गैप को फिल करा, जब दोबारा कर रहा है और वो भी एक, एक दिन के बाद ही वो कर रहा है, सो यहाँ पर पता चलता है कि एक सेलिंग है, मतलब ये इंडेक्स वीक हो रहा है। उसके बाद क्या हुआ, हम लोगों ने कहाँ ट्रेड लिया और मैंने कहाँ लॉस बुक करा। जब एक शार्प फॉल आई और ये वाली कैंडल भी पूरी नीचे जाके रिकवर करी, सो हम लोगों को पता चला कि अब ये शायद एक पुल बैक लेने के बाद नीचे जाएगा। सो यहाँ पर मैंने एक रिट्रेसमेंट आप लोगों के सामने दिखाता हूँ, ये देखिएगा, ये टॉप है और ये बॉटम है। सो मैंने टॉप टू बॉटम एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करा, हम लोगों ने देखा एग्जैक्ट 61% पे ये आया, यहाँ तक आया। उसके बाद एक रेड कैंडल बनाई, कोई ट्रेड नहीं लिया, इंडिसाइसिव कैंडल बनाई, जैसे ही इसने 50% को नीचे ब्रेक करा, यहाँ पर हम लोगों ने ट्रेड लिया और नीचे लेने के बाद थोड़ा सा प्रॉफिट दिख रहा था ऑप्शंस बाइंग में, एंड उसके बाद तुरंत ऊपर गया और मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ। सो यहाँ पर जो लॉजिक बिल्कुल परफेक्ट था, यहाँ पर ट्रेड करने का लॉजिक बिल्कुल परफेक्ट था, बट जिस तरीके से मार्केट रिकवर करी डेफिनेटली एक लॉस होना था। बट ये जो सिनेरियो दिख रहे हैं ना, ये जो 3-4 दिन से सिनेरियो चल रहा है, यहाँ पर ये ऑप्शन बाइंग के लिए बिल्कुल भी प्रेफरेबल नहीं है। अगर आपको 3 4 5 रुपए चाहिए, आप हैवी क्वांटिटीज पे काम करते हो तो आप लोग ये कर सकते हो। बट अगर आप लोग 20 50 60 पॉइंट्स या 100 पॉइंट्स की रैली के लिए ऑप्शंस पे काम करते हो तो ये आप लोगों के लिए स्ट्रैटेजी, ये रैली आपके लिए काम नहीं है। सो मैं अब से ऑप्शंस तो नहीं करूंगा, बाइंग साइड में मैं डेफिनेटली कॉल या पुट को शॉर्ट करूंगा, या फिर मैं एक आयरन फ्लाई स्ट्रैटेजी पे ही पूरी अपनी trading करूंगा बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर, ठीक है। तो मैं अभी उसको स्टडी कर रहा हूं, मैं, मैं सोच रहा हूं कि कल या परसों से उसे इंप्लीमेंट करना स्टार्ट करूं। जो भी मुझे रिस्पॉन्स दिखता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करते रहूंगा। अभी मैं बताता हूं इस पे कैसे ट्रेड करना है। सबसे पहले आप देखिएगा एक छोटा सा हर्डल आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर एक double top type scenario create करा है। हो सकता है यहाँ से दोबारा नीचे जाना स्टार्ट करें, मैं तो भाई ट्रेड ही नहीं करने वाला, अगर नीचे जाए चाहे ऊपर जाए, जब तक हमें सेंटीमेंट पता नहीं चलता। एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ और, यहाँ पे आप लोगों को एक कंसेप्ट समझना है जो आप लोगों को बहुत लोग गलत समझा रहे हैं। शुरुआत में मैंने भी आप लोगों को वो गलत चीज़ बता दी थी, बट अब मुझे रियलाइज हुई तो मैं उसे सुधार रहा हूँ, ठीक है। वो क्या है, हम लोगों को एक चीज़ पता है कि निफ्टी ऑल टाइम हाई है, बैंक निफ्टी ने अभी तक ऑल टाइम हाई क्रिएट नहीं करा। अब यहाँ पर हमारी साइकोलॉजी क्या कहती है और सारे लोगों की साइकोलॉजी क्या कहती है, क्योंकि मैं भी यूट्यूबर्स को फॉलो करता हूँ और मैं भी देखता हूँ, क्योंकि मेरा स्टॉक मार्केट पे इंटरेस्ट है तो मैं हर यूट्यूबर्स की वीडियोस को देखता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो कॉम्पिटिशन है तो मैं वॉच नहीं करूँगा। तो यहाँ पर मैंने ज़्यादातर लोगों को और खुद भी बोलते हुए सुना है कि क्या होता है कि अब निफ्टी, बैंक निफ्टी ने ऑल टाइम हाई ब्रेक नहीं करा तो वो करेगा, ठीक है। तो मतलब उसके अंदर पोटेंशियल है तो उससे तो बाय करके ही रखना है, निफ्टी को नहीं करेंगे, वो ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। ये पहले भी मैंने एक बार बोला होगा, आपको याद होगा कि निफ्टी को छोड़ के बैंक निफ्टी पे ट्रेड करते हैं कि वो अभी कम है, वो अभी ऑल टाइम हाई नहीं पहुंचा तो उस पर ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। बट गाइस ऐसा नहीं है, अब मुझे रियलाइज हो रही है ऐसी चीज़ नहीं है। आपको एक बात समझनी है, जो चीज़ स्टॉक बुलिश है वही ऊपर जाएगा जो चीज बियरिश है उसे ऊपर जाने की ज्यादा चांसेस हैं। अब एक चीज बताइए, अगर एक चीज स्ट्रांग है तो उसके खड़े रहने की चांसेस ज्यादा होंगे, जो चीज वीक है हम उसको खड़े रहने के चांसेस ज्यादा होंगे। ऑफकोर्स निफ्टी के खड़े रहने के चांसेस ज्यादा होंगे जब यार वो गिरती मार्केट पे भी पॉजिटिव जा रहा है और बार बार अपने हाइस को बना रहा है। अगर अभी आधा घंटा और मार्केट खुलती तो ये अपने प्रीवियस हाई को भी ब्रेक करके नया हाई बना चुका होता। आज के trading सेशन पे भी जब मार्केट इतनी बड़ी रेड कैंडल क्रिएट करी है, ठीक है, तो इससे हमें एक चीज पता चलती है कि अगर बाइंग करनी है तो निफ्टी पे करेंगे, सेलिंग करनी है तो बैंक निफ्टी पे करेंगे, ठीक है। ये नहीं है कि निफ-, बैंक निफ्टी ने अभी तक ऑल टाइम हाई ब्रेक नहीं करा तो there is a high probability कि बैंक निफ्टी अपने हाई को ब्रेक करेगी और ऊपर जाएगी। It's not it's very low probability. क्यों? क्योंकि वो अभी वीक है। जब गिरती है मार्केट तो वो बहुत तेजी से गिरता है और जब रिकवरी आती है तो वो रिकवर नहीं कर पाता, उल्टा निफ्टी पूरा रिकवर कर जाता है। ये हमें बता रहा है कि निफ्टी स्ट्रांग है बाइंग के लिए और सेलिंग के लिए बैंक निफ्टी स्ट्रांग है, ठीक है। आई होप आप लोग मेरा पॉइंट समझ गए होंगे और अगर आप इसी वे पे काम करेंगे तो आप लोग थोड़ा सा पैसा अर्न कर पाएंगे। अगर ये इस कंसेप्ट समझ में आया तो वीडियो को तो अभी लाइक करके कमेंट सेक्शन में मैं जरूर बताइएगा कंसेप्ट, ठीक है। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। इसके बाद मैं आप लोगों को एक चीज बताने वाला हूं अकॉर्डिंग टू इंडिया विक्स। सो चलिए एक बार बैंक निफ्टी को स्टडी करते हैं। वहां पर भी मैंने ऑप्शन पे लॉस बुक करा है आज, तो वो भी मैं बताऊंगा। सो बैंक निफ्टी का चार्ट मैंने ओपन कर दिया। सबसे पहले आप लोगों को एक चीज देखनी है, वो चीज क्या है कि कंटिन्यूसली ये डाउन ट्रेंड के अंदर काम कर रहा है। आप देख रहे हैं अगर निफ्टी को कंपेयर कर रहे हैं तो निफ्टी ऑल टाइम हाई पे हर दिन बना रहा है। हर टाइम हम लोग देखते हैं एक नया हाई बनता है, बट हर दिन हम लोग देख रहे हैं ये नया लो क्रिएट कर रहा है पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, हर मिनट ये नीचे जा रहा है। अब आप देख सकते हैं इसने अपने प्रीवियस वाले लो को भी ब्रेक नहीं करा, लो नीचे आया, अपने लो अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर पाया और अपने प्रीवियस लो को ब्रेक कर दिया। इधर भी हाई को ब्रेक नहीं कर पाया और लो को ब्रेक कर दिया, इधर भी हाई को नहीं कर पाया और लो को कर चुका आज, ठीक है। तो ये कंसेप्ट बता रहा है कि बैंक निफ्टी वीक है, हमें यहां पर शॉर्ट लेना है और निफ्टी पे बाय लेना है। अब मेरा लॉस कहां बुक हुआ वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। अब आप देखिएगा यहां पर मैंने सबसे पहले क्या करा था, ग्यारह तारीख को भी मैंने एक लॉस बुक करा था बैंक निफ्टी के अंदर। आप ये देख सकते हैं एक ट्रेंड लाइन मैंने ये ड्रॉ करी हुई है, ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट देने के बाद ये नीचे आया, नीचे आने के बाद मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया, नीचे आने के बाद ये ट्रेंड लाइन के अंदर आया, क्योंकि जब ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पर मैं एक बाय करने के बारे में डेफिनेटली सोच रहा था, बट मैंने ट्रेड तब नहीं लिया था, मैं वेट करा इस लेवल का। इस लेवल पे जब इसने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया ना इस लेवल पे, तो मैंने यहाँ पर री एंट्री ली और जब ये कैंडल्स बनी तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, क्योंकि यहाँ पर इतना टाइम आधा एक घंटा कंसोलिडेट करा, उसकी वजह से जो प्राइस डिके था, प्राइस डिके की वजह से मेरा प्राइस नीचे आ गया टाइम डिके की वजह से, एंड मुझे यहाँ पर लॉसेस बुक करने को मिल गए, ठीक है। ग्यारह तारीख की बात आई है और यहाँ पर आज के trading सेशन पे भी मुझे लॉस हुआ ऑप्शन बाइंग पे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर तो यार एक क्लियर ब्रेकआउट था क्योंकि रीटेस्ट के बाद ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पर बाइंग थी तो यहाँ पर लॉस हुआ, कोई बात नहीं। आज क्या हुआ आप देख सकते हैं, मैं आज भी सेम टाइप ऑफ सिनेरियो मैंने करा, ये टॉप है, ठीक है, दिखा देता हूँ, ये टॉप और ये बॉटम है। कहां तक ये स्टॉक आया है? एग्जैक्ट अपने 61% रिट्रेसमेंट तक आया। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ये सपोर्ट है, सपोर्ट को कैंडल ने ब्रेक करा, ऊपर रीटेस्ट करा। जब सपोर्ट को रीटेस्ट कर रहा है तो दैट मींस कि वो एक रेजिस्टेंस बन चुका है। अब ये नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, यहां पर मैंने शॉर्ट पोजीशन बनाई, थोड़ा सा प्रॉफिट दिखा, उसके बाद ऊपर चला गया एंड मेरे को लॉसेस पे कन्वर्ट भी अपना स्टॉप लॉस हिट करना पड़ गया। तो यहां पर आप लोग स्ट्रैटेजी समझ रहे हैं हो क्या रहा है। अभी यहां पर कंसेप्ट हमें समझ में नहीं आ रहा है। यहां पर लोअर लोज लोअर हाइज का कंसेप्ट है, हमें टॉप पे शॉर्ट करना है, हमें लो पे बाय करना है। बट यहां पर कंसेप्ट इस तरीके से चल रहा है कि टॉप पे भी हमें डर लग रहा है कि ये दोबारा अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक ना कर दे। सो इन कंसेप्ट की वजह से हमें एक रेंज डिसाइड करनी है, that is the top, that is the bottom. हमें ऊपर शॉर्ट करना है, नीचे शॉर्ट करना है कॉल और पुट को, एंड रेंज पे ट्रेड करते हुए हमें अपनी स्ट्रैटेजी को बिल्ड करना है, या फिर आयरन बटरफ्लाई को हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, सो वो स्ट्रैटेजीज मैं आप लोगों को बाद में एक्सप्लेन करूंगा। अब बात करते हैं निफ्टी और इंडिया विक्स की, जो कि बहुत और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वहां से मुझे लगता है कि शायद अब मार्केट पे एक बबल का बर्स्ट हो सकता है आने वाले 3-4 महीने के अंदर अंदर। सो मैं आपको दिखाता हूं। सो, आप देख सकते हैं मैंने दो ग्राफ्स यहां पर आपके सामने पुट करे हुए हैं, ऊपर वाला निफ्टी है एंड नीचे वाला इंडिया विक्स है। आप सबसे पहले बस इंडिया विक्स पे एक चीज देखिएगा, इंडिया विक्स ने ये वाली जो कैंडल है नाइन्थ जून को, इसने जो लो बनाया है ट्वेल्व रुपीस का बनाया है, ट्वेल्व रुपीस का इसने लो बनाया है रेड कलर की लाइन का। ठीक है, अब आपको देखना है रेड कलर की लाइन पे इसने लो कब क्रिएट करा था। ठीक है, आते हैं पीछे आते हैं, इसने क्रिएट करा था रेड लाइन पे उन्नीस फेब को, उन्नीस फेब को, उसके बाद एक शार्प बाइंग आई थी। ठीक है, आते हैं अब अपने निफ्टी पे। सो निफ्टी पे उन्नीस फेब कब था? उन्नीस फेब था यहाँ पे, जब निफ्टी 12,180 या 12,200 पे ट्रेड कर रही थी। जब निफ्टी 12,200 पे ट्रेड कर रही थी तब इंडिया विक्स 12 रुपीस पे आया था। एंड उसके बाद आप शार्प फॉल देख सकते हो, ऑलमोस्ट आधा हो गया था एंड हमारी इंडिया विक्स ने एक क्लियर ब्रेकआउट दिया था। आप समझ रहे हैं? तो ये लेवल कितना इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अब जरूरी नहीं है कि ऐसा फॉल आएगा, मैं ये नहीं कह रहा। इंडिया विक्स ने पहले भी 12 को टेस्ट करा था, पहले भी 2019 जुलाई में, ठीक है, तो क्या वहां पर भी एक शार्प सेलिंग प्रेशर आई थी? नहीं। अब आपको यही कंसेप्ट तो समझना है, ठीक है। मैं आप लोगों को लेकर जाता हूं उस जगह, देखिए ये आ गया वो जगह, ठीक है। ये देखिए, ये वाली कैंडल देख रहे हैं, ये वाली कैंडल, इस वाली कैंडल पे फोकस करिएगा, ठीक है। मैं यहां पर आपको दिखा देता हूं, एक सेकेंड का वेट करिए। ये वाली कैंडल पे फोकस करिए एंड यहां पर आपको इस वाली कैंडल पे फोकस करना है, ठीक है। यहां पर अब आपको देखना है, ये वाली कैंडल का हाई था ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज का। इंडिया विक्स हल्के हल्के नीचे आ रही थी, उसने ट्वेल्व को टेस्ट करा। ट्वेल्व को टेस्ट करने के बाद बारह हजार से ये ऑलमोस्ट गिर के कितना आ गया, दस हजार सात सौ का। सो ऑलमोस्ट हम लोगों ने थर्टीन हंड्रेड पॉइंट्स का एक करेक्शन देखा, उसके बाद एक दोबारा बाइंग आई। सो निफ्टी इंडिया विक्स ने क्या करा, वो बारह रुपए से कहां तक पहुंच गया, वो पहुंच गया सत्रह रुपए तक। सो पांच रुपए ही इंडिया विक्स बढ़ा और हमारी इंडिया, हमारी निफ्टी तेरह सौ पॉइंट का फॉल कर गई। सो यहां पर एक छोटा सा डर है, ये ऑल टाइम हाई था, आप देखेंगे तो ये ऑल टाइम हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा था और तभी एक फॉल आई थी, और अभी हमारी मार्केट भी ऑल टाइम हाई के आसपास ही ट्रेड कर रही है। सो क्या हो सकता है, ये अभी क्या कर सकता है, ये यहाँ पर आया, थोड़ा सा ऊपर जाके फिर नीचे आएगा, और यहाँ पर अभी आपको कंसेप्ट समझना है क्या करा इसने, दिखाता हूं मैं आप लोगों को, कंफ्यूज मत होना यहाँ पर, ठीक है। एक सेकेंड, हाँ ये देखिएगा यहाँ पे क्या हुआ, नीचे आया बट उसके बाद इसने अपने प्रीवियस हाई को भी तो ब्रेक करके एक नया हाई बना दिया, दोबारा एक नया हाई बनाया ना, तो अभी मार्केट क्या कर रही है, वो लो को लोज बनाएगी, लोज बनाने के बाद तुरंत एक नया हाई क्रिएट कर रही है, तुरंत हाई नया क्रिएट करने के बाद एक शार्प फॉल आ रही है, फिर एक नया हाई क्रिएट कर रही है। आप पॉइंट समझ रहे हैं, अभी इंडिया विक्स इस लेवल पे है जहां पर एक हैवी वॉलेटिलिटी हम लोगों को देखने वाली है, और यहां पर एक इनडिसाइसिव गेम है, मतलब इस लेवल पे ट्रेड करने वाली जगह नहीं। अभी हम लोगों को पेशेंसली वेट करना है कि ब्रेकआउट आएगा या ब्रेकडाउन आएगा, but there is a high probability कि नया हाई निफ्टी बनाएगा, नया हाई निफ्टी बनाएगा। बट ऐसा एक टाइम आने वाला है दो से तीन महीने के अंदर, क्योंकि इसको भी दो से तीन महीने लग गए थे, ठीक है, दो से तीन महीने के अंदर एक ऐसा टाइम आने वाला है जो यहां पर निफ्टी पंद्रह सौ पॉइंट मिनिमम गिर सकती है within a couple of days. So वो उसके लिए भी हमें रेडी रहना है, बट जब तक आएगा तब तक हम लोग कुछ प्रॉफिट्स तो अर्न कर पाएंगे। हमें इस डर में नहीं रहना कि यार आ रहा है आ रहा है तो मैं ट्रेड ही नहीं ले रहा, ठीक है, इस डर में नहीं रहना, जब आएगा तब की तब देखी जाएगी। बट मैं आप लोगों को अभी से कॉशियस कर रहा हूं कि वो फेज स्टार्ट हो गया है कि एक शार्प बाइंग आ चुकी है, अभी एक ऐसे जोन में जा रहे हैं निफ्टी कि वहां पर हम लोगों को बाइंग साइड में ट्रेड करना it's very risky. I am not saying कि बाय साइड में, मैं कह रहा हूं कि ऑप्शंस पे बाइंग साइड पे ट्रेड करना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। सो एक स्ट्रैटेजी बनाइए वहां पर सेल साइड, मतलब अगर आपके पास पैसे नहीं है तो मैं कहूंगा ऑप्शंस पे ट्रेड ही मत करिए, अगर पैसे हैं तो सेलिंग साइड ऑप्शन सेलिंग पे ट्रेड करिए, वो ज्यादा आपके लिए प्रेफरेबल रहेगा क्योंकि वहां पर आपको सेफ साइड मिलेगा, ठीक है। सो मैंने आई होप आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया होगा। निफ्टी अभी हाई लाइफ टाइम हाई पे ट्रेड कर रही है एंड इंडिया विक्स अगर हम लोग बात करें तो अपने एग्जैक्ट बारह रुपये पे आ चुका है। सो यहाँ पर अब हम लोगों को समझना है कि इंडिया विक्स और मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर सकती है। आप सिर्फ कैंडल को ही देखिएगा, ठीक है, मैं आपको निफ्टी की कैंडल्स ही दिखा देता हूँ। ये कैंडल्स आपको कुछ समझ में आ रही है क्या कर रही है, छोटी छोटी कैंडल्स ऊपर जा रही हैं, देख रहे हैं, एक एक कैंडल को समझेगा। ये अप मूव आई, पूरा कैंडल नीचे, इसने पूरी वाली कैंडल को कवर करा, उसके बाद नया हाई क्रिएट कर गई। इसने भी क्या करा, पूरा नीचे आया फिर ऊपर चली गई, पूरा नीचे आया फिर ऊपर चली गई, फिर एक शार्प सेलिंग आई फिर ऊपर चली गई, और आज के दिन भी यही हुआ। तो यहाँ पर मार्केट क्या कर रही है, नीचे जा रही है ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है ऊपर जा रही है, तो यहाँ पर लॉसेस बुक हो पाएंगे। तो मैं आप लोगों से तभी कह रहा हूँ गाइस प्लीज सेफली ट्रेड करिएगा, ठीक है। सारे स्टॉक जो बता रहा हूँ क्वांटिटी कम करेगा, सारे स्टॉक्स पे ट्रेड करना चाहो सारे स्टॉक्स पे ट्रेड कर लो, बट क्वांटिटी सब में कम रखना, ठीक है, आई होप मैंने आप लोगों को एक एजुकेशनल कंटेंट दिया होगा। मैंने अपनी गलतियां भी सारी मानी है कि मैं आप लोगों के साथ भी ऐसा आप लोगों को बता रहा था वो मुझे नहीं सही लगा, तो अब जो मुझे सही लग रहा है मैंने आप लोगों के साथ शेयर करा कि जो चीज़ वीक है उसे वीक रहने दो, जो चीज़ बुलिश है उसे बुलिश में ही ट्रेड करो। ठीक है, आई होप आप लोगों को मेरे कंसेप्ट समझ में आए होंगे। अगर आप लोगों को कोई और यूट्यूबर की वीडियो में ऐसा दिखता है तो आप उन्हें कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा कि ऐसे भी चांसेस हैं कि वो खुद भी स्टडी कर पाए। Thank you so much guys for listening to me, listening this whole video. I hope आप लोगों को यहाँ पर कुछ एजुकेशनल कंटेंट मिला होगा एंड मैं दोबारा वीडियो आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सो प्लीज़ पेशेंसली इस वीडियो को एंड तक देख रहे हैं, सो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड हमारी मदद करिए हमें एक लाख सब्सक्राइबर्स तक पहुँचाने की। Thank you so much guys, good night, bye bye.